वंदे मातरम भाई, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं सभी? आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है REASONING के सेशन में। कैसे हो सारे के सारे? साउंड ठीक है? ऑडियो वीडियो परफेक्ट है? ठीक दिखाई दे रहा है? ठीक सुनाई दे रहा है? एक बार चेक करो भाई। आज किसी टेक्निकल रीजन की वजह से आठ मिनट की देरी होगी, नहीं तो टाइम पर है जो है वो हमारी क्लास हमेशा शुरू होती है। साउंड ठीक है, ऑडियो वीडियो परफेक्ट है? नए के अलग कर दिए। तो आज जैसा कि मैंने कहा था, आज हमारी पहली क्लास है और पहली ही क्लास में जो हम यहाँ पे टॉपिक, तो ये हमारा नया बैच स्टार्ट हुआ है। इस नए बैच में जो हमारा REASONING स्पेशल बैच है, जिस लाइव बैच में हम प्री और मेंस की तैयारी कराएंगे, लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित तो होगा और 18 सितंबर से इसमें क्लासेस, यानी आज इसमें पहली क्लास है। इंट्रोडक्टरी क्लास मैंने इसमें ली थी, मैंने कहा था कि कुछ वीडियोस आपको देखना है, कुछ वीडियो एक बार सब ये चेक करिए दीपक, वाह यूट्यूब पे। तो आप जब वहां पे देखेंगे जाके तो आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। <clears throat> तो मैंने आपको कुछ होमवर्क भी दिया था, आप लोगों ने कुछ होमवर्क भी किए होंगे, ठीक है। खैर आज हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। Let's start. शुरू हो गया भाई, साउंड एकदम परफेक्ट है, ठीक दिखाई दे रहा है। <clears throat> चलिए बेटा आज हम करेंगे, क्लास नहीं चल रही है, सेशन तो लाइव है पर चल नहीं रही। क्लास चल रही है बेटा, एक बार बताइएगा, सेशन लाइव है, क्लास चल रही है, क्लास लाइव है या नहीं है? कमेंट करो, क्लास लाइव है या नहीं है। मैं भी देख लेता हूं बेटा, चेक कर लेता हूं सेशन लाइव है या नहीं है। एक बार अभी चेक कर लेते हैं क्या समस्या आ रही है, कोई इश्यू हो गया है, अभी देख लेते हैं। आ, अभी हम स्टार्ट करेंगे। ये REASONING स्पेशल जीरो फाइव में ये क्या आ गया भाई? नए बैच, नया बैच है तो।
जीरो फाइव में तो लाइव ही शो नहीं कर रहा है ये। फाइव जो नया बैच है, नया बैच यही तो होगा, और कौन सा है? हैं? अच्छा ग्यारह बजे है। अभी नया कौन सा है जो स्टार्ट हुआ? जीरो सेवन, जीरो सेवन में चेक कर, लाइव होगी नहीं होगी? जीरो सेवन के कमेंट तो अलग काट दे, बाकी होता रहेगा। हाँ बाकी साइड कर। अभी नया कौन सा है जो स्टार्ट? चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। क्लास लाइव हो गया है, बहुत बहुत आभार सभी का। आज हम करेंगे यहां पे सिलोइज्म। आज हम जो यहां पे करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं सिलोइज्म। और ये जो सिलोइज्म मैं कराऊंगा ये वेन डायग्राम के माध्यम से कराएंगे। एक इसका तरीका है सिलोइज्म को करने का, इसके कई तरीके हैं। एक है हंड्रेड फिफ्टी मेथड, पहले मैं वही कराता था, लेकिन मैंने कहा let's go for a change. दूसरा तरीका है बेटा वेन डायग्राम, तो हम इसको सॉल्व कराएंगे वेन डायग्राम से। हंड्रेड फिफ्टी की तो मैंने मैराथन निकाल रखी, वो मेरे यूट्यूब पे पड़ा भी हुआ है। और तीसरा जो है जो आप पढ़ेंगे वो है रूल्स, लॉजिकल डिडक्शन के रूल्स। जरूरत ही नहीं बेटा, तीनों से करने की जरूरत नहीं है, केवल वेन डायग्राम से ही हम यहां पे सॉल्व करेंगे। अब वेन डायग्राम्स के बारे में हम करेंगे तो वेन डायग्राम के बारे में आप जानते क्या हैं। जैसे सबसे पहले let's start, अभी हम स्टार्ट करेंगे बेटा, अभी जो है वो हम स्टार्ट करेंगे। कोडिंग डिकोडिंग नहीं है बेटा, ना ही। ये तो बच्चे क्या था, ये जो था ये तो हमें रैंकिंग याद करने के लिए मैंने बोला था। रैंकिंग याद करने के लिए मैंने इसलिए बोला था कि भाई आप रैंकिंग से, अल्फाबेट की रैंकिंग से कई सारी चीजों को याद कर लेंगे, ठीक है, उसको छोड़ो। सबसे पहले आप यहां पे करेंगे, मैंने आपको बताया ऑल कार्स आर बसेस। अगर मैंने ये लिखा सभी कारें बसें हैं, तो इसका वेन डायग्राम क्या हो सकता है बेटा? सभी कारें बसें हैं, सभी कारें बसें हैं। तो सभी कारें बसें हैं का मतलब क्या है बेटा? आप यहां पे दो सर्कल उठाएंगे और दोनों सर्कल से उसे बता सकते हैं। सभी कारें बसें हैं का मतलब यह है कि आपने एक सर्कल लिया, आपने एक सर्कल लिया और यहां पे हमने इसी में दूसरा सर्कल लिया।
तो सभी कारें बसें हैं का क्या मतलब है बेटा? ये रहा। अब आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि जितनी भी कार हैं वो क्या हैं, बस हैं। ऑल कार्स आर बसेस, सभी कारें बसें हैं। ये रहा बेटा, जितनी भी कार हैं ये बस। अच्छा, ये भी हो सकता है कि जितनी भी कार हैं ये बस हैं, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, जितनी भी कार हैं ये बस हैं, ये बिल्कुल नजदीक नजदीक भी हो सकता है कि जितनी भी कार हैं बस है। हो सकता है एक पॉइंट पर ऐसा हो कि यही कार हो जाए और यही बस हो जाए, एक पॉइंट पर ऐसा भी हो सकता है। तो यहां पे क्या है कि जितनी भी कार हैं वो बसेस हैं। ऑल कार्स आर बसेस का मतलब क्या है कि जितनी भी कार हैं वो बसें हैं। अगर मैं यहां पे दूसरा लिखता हूं और मैंने यहां पे लिखा some cars are buses, some cars are buses, मैंने यहां पे लिखा कुछ कार बस है, कुछ कार बस है, कुछ कार बस है। तो कुछ कार बस है का डायग्राम क्या बनेगा बच्चे? ये बेसिक डायग्राम सीखेंगे और आपको समझ में आ जाएगा। कुछ कार बस है का मतलब जो डायग्राम है वो ये बनेगा कि एक हम यहां पे इसको ले लें कार और इसको ले लें बस। क्या ये दोनों बातें क्लियर? अच्छा, ये चीज मैटर नहीं करती कि सर्कल कितना काट रहा है, सर्कल चाहे थोड़ा सा यहां पे काट दे, सर्कल चाहे ज्यादा ज्यादा काट दे, ये चीज मैटर नहीं करती। दोनों में कॉमन है। सम कार्स आर बसेस में जो कॉमन है वो ये कॉमन है बेटा, ये कार और बस है और यहां पे सारी की सारी कार बस है। यहां सारी की सारी कार जो है वो बस है। अब आप कहेंगे सर कार और बस तो होता ही नहीं है, कार और बस अलग अलग चीजें हैं। अरे भाई कार और बस अलग अलग चीजें हैं तो हम अलग अलग की बात करते हैं। हाँ ना में जवाब दीजिएगा। कार और बस क्या है बेटा, दोनों की दोनों चीजें वो क्या है, वो अलग अलग होती है। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है कि यहां पे जितनी भी, यहां ए बी भी हो सकता है, some A R B, some A R B. अगर मैंने मान लीजिए आपसे यह कहा कि ऑल ए आर बी का डायग्राम क्या बनेगा, ऑल ए आर बी का जो डायग्राम बनेगा वो क्या बनेगा, तो हम यहां पे ए लेंगे और हम यहां पे क्या लेंगे बेटा, बी। ये ऑल ए आर बी हो गया। सम ए आर बी का डायग्राम क्या बनेगा बेटा, सम ए आर बी का डायग्राम क्या बनेगा, हम यहां पे ए लेंगे और हम यहां पे बी लेंगे, तो ये सम ए आर बी का हो गया। बताओ बच्चों डायग्राम बना या नहीं बना, मैं देख लूं सेशन लाइव है या नहीं। हाँ या ना में जवाब दीजिएगा बेटा, ऐसा है या नहीं है, जल्दी बताइएगा। हाँ एकदम सही है, चल रहा है।
आ जाओ बच्चे, ये क्लियर हो गया बेटा। ऑल का डायग्राम, ऑल का मतलब क्या है कि सभी कार, ये सारी की सारी कार आपको बसेस के अंदर रखनी है। कुछ कार और बस का रिलेशन है। अब कुछ कार बस है तो कुछ बस कार भी होंगे, कुछ बस कार भी होंगे। तो नए बैच में हमने टॉपिक स्टार्ट किया है सिलोजिज्म, और इस सिलोजिज्म टॉपिक में, इस नए बैच में हम यहां पे जस्ट शुरुआत की है बेटा। ये दो बातें मैंने बताई। अब हम बात करते हैं तीसरी बात की। मैंने यहां पे लिखा नन कार्स आर बसेस, तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा बेटा? कोई कार बस नहीं है। मैंने यहां पे लिखा कोई कार बस नहीं है, कोई कार बस नहीं है। अब इसका डायग्राम कैसे बनेगा? नन कार्स आर बसेस, कोई कार बस नहीं है, इसका डायग्राम हम कैसे बनाएंगे भाई? तो देखो, कोई कार बस नहीं है का डायग्राम ऐसे बनेगा कि एक कार और बस दोनों अलग-अलग रिलेशन में होगा। तो ये मैंने ले लिया कार, ये मैंने ले लिया बस, और इनके बीच में ऐसे कांटा लगाएंगे कि ना तो कार बस है ना बस कार है। जब कार बस नहीं हो सकती तो बस कार भी नहीं होगी, जब कार बस नहीं हो सकती है तो बस भी कार नहीं होगी। तो दोनों को अलग-अलग, इसको कहते हैं नो रिलेशन या क्रॉस रिलेशन इनके बीच में। मैं फिर बता दूं बेटा, अगर सभी कारें बसें हैं तो आप ये डायग्राम बनाएंगे, कुछ कार बस हैं तो आप ये डायग्राम बनाएंगे। और उसके बाद मेरे बच्चे मैंने कहा कि कोई कार बस नहीं है तो ये कार अलग चीज है, बस अलग चीज है, इनके बीच में क्रॉस का रिलेशन है। और चौथा टाइप जो अब चार बेसिक स्टेटमेंट होती है वो है some cars are not buses. Some cars are not buses, ये चौथा टाइप है, कुछ कारें बसें नहीं हैं, कुछ कारें बसें नहीं हैं, कुछ कारें बसें नहीं हैं। Some cars are not buses का मतलब है कि एक सर्कल आ गया ये और एक सर्कल आ गया ये। तो अब यहां पे समझिए कि ये हमारा कार है, ये हमारा बस है। यहां कार का पूरा सर्कल बस से अलग था, कार का पूरा सर्कल बस से अलग था, लेकिन यहां कार का कुछ एरिया, क्योंकि कुछ कारें, वो कोई भी एरिया हो सकता है, वो बस से संबंध नहीं रखेगा। तो दोनों में फर्क समझ में आया बेटा। नन कार्स आर बसेस का मतलब है कोई भी जो कार है वो बस नहीं है, कोई बस कार भी नहीं होगी, लेकिन कार का कुछ एरिया बस से संबंध नहीं रखता। अब पीछे वाले में आप कहेंगे सर यहां पे भी तो कार का कुछ एरिया बस से संबंध नहीं रखता, लेकिन नहीं, ये कॉमन है, कुछ एरिया कॉमन है तो हम सम बताएंगे, वो पॉसिबिलिटी में हो सकता है। तो अभी जो मैंने आपको स्टैंडर्ड डायग्राम बताए चार, ये आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहला डायग्राम है ऑल कार्स आर बसेस, सारी की सारी कार क्या है, बसें हैं, सारी बस कार नहीं हो सकती।
सारी बस कार नहीं हो सकती, कुछ बस कार हो सकती है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन मेरे भाई ये सारी की सारी कार बस हैं, ये कुछ कार बस हैं, यहां पे कोई कार बस नहीं। अगर मैं लिखता हूं none A R B, suppose करो मैंने लिखा नन ए आर बी, कोई ए बी नहीं है, कोई ए बी नहीं है। अगर कोई ए बी नहीं है तो मेरे बच्चे ए का सर्कल अलग होगा और बी का सर्कल अलग होगा और दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं होगा। लेकिन अगर मैं कहूं some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, some A are not B, अगर मैं कहता हूं कुछ ए बी नहीं है, अगर मैं कहता हूं कुछ ए बी नहीं है तो हम डायग्राम बनाएंगे। ये डायग्राम हमने ए का लिया, ये डायग्राम हमने बी का लिया, हम कहेंगे जो कुछ ए है वो बी नहीं है। थोड़ा सा एरिया। ये चार डायग्राम मैंने आपको बताया बेटा, चारों डायग्राम क्लियर है या नहीं? अभी क्वेश्चन स्टार्ट करने लग जाओगे दो मिनट के अंदर अंदर क्वेश्चन, कुछ बेसिक सी चीजें बताऊंगा और दो मिनट में आप कहोगे सर क्वेश्चन, आज क्वेश्चन करा के भेजूंगा SSC वाले, आज की ही क्लास में क्वेश्चन आपको मैं करा के भेजूंगा, बोलो हाँ या ना, ऐसा है या नहीं है जल्दी मुझे बताइएगा, यस या नो। अगला है बेटा, अगला डायग्राम कैसे बनाना है। जैसे मान लो दो स्टेटमेंट दी मैंने, मैंने कहा all A R B some B R C. अब इन दोनों स्टेटमेंट का डायग्राम, क्योंकि कथन और निष्कर्ष के माध्यम से पूछा जाएगा, क्योंकि कथन और निष्कर्ष के माध्यम से पूछा जाएगा। ये कैसे पूछा जाएगा? ये स्टेटमेंट और कंक्लूजन के माध्यम से पूछा जाएगा। ये हमसे कैसे पूछा जाएगा बेटा? स्टेटमेंट और कंक्लूजन के माध्यम से आपसे पूछा जाएगा। बात समझ में आ गई? अब अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो मैंने कहा ऑल ए आर बी, जितने भी ए हैं वो क्या है बेटा? B. All A R B, all A R B, जितने भी ए बी हैं ऑल ए आर बी, दो अलग अलग तरीके से बताऊंगा। All A R B, all A R B, ये मैंने डायग्राम बनाया। सम बी आर सी, अगर मैंने कहा सम बी आर सी तो सम बी आर सी का बेटा डायग्राम ये भी हो सकता है, सम बी आर सी का डायग्राम ये भी हो सकता है, हो सकता है सी अंदर तक चला जाए। तो कौन सा डायग्राम बनाना है, तो कौन सा डायग्राम बनाना है इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर मैं कहूं कि कौन सा डायग्राम बनाना है तो बेटा आपको फॉलो करना पड़ेगा मिनिमम जो कम एरिया घेरे, जो कम एरिया पर, जो कम एरिया इंटरसेक्ट करे, जो कम एरिया कवर करे, जो कम एरिया कवर करे वो डायग्राम आप मानेंगे। जो कम एरिया कवर करे। अब कम एरिया कवर करने का मतलब क्या है बेटा? कम एरिया तो इसने कवर किया है, आप ध्यान से देखिए, कम एरिया तो इसने कवर किया है, इसने ये एरिया भी कवर कर लिया, ये एरिया भी कवर कर लिया, तो उस डायग्राम को प्राथमिकता देंगे जो कम एरिया को कवर करे। डायग्राम कौन सा बनाएंगे बेटा? जो अपने आप में कम एरिया को कवर करें, उसको हमें आंसर में देना है। तो हमारा डायग्राम जो बनेगा बच्चे, ये वाला बनाएंगे, ये वाला नहीं बनाएंगे। देखो all A R B, all A R B, all A R B, लेकिन मैंने कहा सम बी आर सी, तो बी और सी का कुछ संबंध आ गया, लेकिन यहां बी और सी के साथ में ए, ये सी अंदर भी घुस, घुस गया, लेकिन इस वाले को डायग्राम नहीं मानना, इस वाले को डायग्राम मानना है। जल्दी बताओ बेटा, हाँ या ना में जवाब दो, ऐसा है या नहीं है, जल्दी से बताओ। हाँ या ना में जवाब दो, ऐसा है या नहीं है, जल्दी से बताइएगा। यस या नो में बताओ बेटा, हाँ या ना में जवाब दो, ऐसा है या नहीं है। मेरे बच्चे जल्दी बताओ। ये बात छोटी सी बात मैंने बताई, क्या ये आपको समझ में आ गई? एक बहुत छोटी सी बात मैंने आपको बताई, क्या ये छोटी सी बात आपको समझ में आ गई है? एक और बताता हूं, मैंने कहा all A R B some A R C. अब इसका डायग्राम बनाना है जो कम एरिया घेरे। जब हम इसका डायग्राम बनाएंगे हमारे दिमाग में दो बातें आती हैं, ऑल ए आर बी, तो ये आ गया हमारे दिमाग में ऑल ए आर बी, और यहां भी आ गया ऑल ए आर बी, यहां भी आ गया ऑल ए आर बी। उसके बाद आया सम ए आर सी, सम ए आर सी। अब सम ए आर सी का डायग्राम आपको बनाना है तो यहां रिलेट करेंगे। ऑल ए आर बी तो हमने बना लिया, अब हमें बनाना है डायग्राम सम ए आर सी का। तो सम ए आर सी हो सकता है बेटा ऐसे हो जाए सम ए आर सी, और सम ए आर सी हो सकता है ऐसे हो जाए। अब कौन ज्यादा एरिया है? अब ये देखो बेटा, यहां तो सारा का सारा सी इनके अंदर घुस गया, तो इसने ज्यादा एरिया को कवर कर लिया, ये ज्यादा एरिया कवर कर लिया ना, इसने सारा का सारा अंदर घुस गया। अगर ये सारा का सारा अंदर घुस गया है तो इसने ये वाला एरिया भी कवर कर लिया, ये वाला भी, लेकिन इसने केवल और केवल ये एरिया कवर किया और बाकी एरिया बचा हुआ। यहां सी सारा का सारा एरिया कवर कर लिया, लेकिन यहां सारा एरिया कवर नहीं किया। तो कौन सा बनाएंगे बेटा, कौन सा डायग्राम बनना चाहिए बताओ? तो अब आपके हिसाब से कौन सा डायग्राम बनना चाहिए? हम आमने बनाया ऑल ए आर बी, तो all A R B, all some A R C. अब सम ए आर सी, ये सी पूरा का पूरा अंदर घुस गया, पूरा एरिया खत्म हो गया इसका, और यहां पे सी का पूरा एरिया खत्म नहीं हुआ, बचा हुआ है। तो बेटा कौन सा डायग्राम बनेगा, लेफ्ट वाला या राइट वाला? तो इसको नहीं बनाएंगे, इसको बनाएंगे।
लेफ्ट वाला बनाएंगे या बेटा राइट वाला बनाएंगे? लेफ्ट वाला बनाएंगे या राइट वाला बनाएंगे? तो बेटा इसको नहीं बनाएंगे, इसको बनाएंगे। क्या बात आपको समझ में आ गई? तो ये वाला डायग्राम बनाएंगे हम। ये क्यों नहीं बनाएंगे? क्योंकि ये तो सारा, मैंने क्या लिखा, जो कम एरिया कवर करे। यहां सी ने अपना सारा एरिया खत्म कर दिया, लेकिन यहां सी ने ज्यादा एरिया कवर नहीं किया। यहां सी बी के अंदर घुस गया पूरा का पूरा, लेकिन यहां पर सी बचा हुआ है। तो इसलिए यहां पे ये वाला डायग्राम बनाना पड़ेगा। आप साइज मत देखना, यहां पे सी पूरा का पूरा खत्म हो गया, लेकिन यहां पर सी का जो एरिया है वो आधा गया आधा। अब यहां देखिए, यहां पर ये वाला क्यों बनाएंगे? क्योंकि सी ने यहां कम एरिया लिया है। सी ने यहां ए का एरिया भी लिया, बी का एरिया भी लिया, दो सर्कल का एरिया। अब यहां पे जब हम बात करते हैं ऑल ए आर बी, तो ये all A R B some A R C, तो बेटा अंदर नहीं घुसाना, क्योंकि सम ए आर सी को बाहर बाहर से रखना है, बाकी उसको खाली भी बचाना है। तो ये डायग्राम को प्राथमिकता देंगे। लेकिन सर इसमें भी तो बी कवर होगा ना। मेरे बच्चों यहां पे ए और बी इसने कवर किया, लेकिन ये अपना एरिया बचा कर रखा इसने। यहां पर अपना एरिया ज्यादा बचाया, क्योंकि अगर ये अंदर जाता तो कम एरिया बचता, अगर ये बाहर की बाहर है, ए के तरफ नहीं गया, तो इसने ज्यादा एरिया बचाया, तो कम एरिया कवर करे। अब ये देखो इसने केवल ये एरिया कवर किया है, अगर ये अंदर ज्यादा तो और ज्यादा एरिया कवर करता, और ज्यादा एरिया कवर करता। अब ये अंदर जा रहा है तो सारा एरिया कवर हो गया इसका खुद का, तो इसलिए इस बात को प्राथमिकता देंगे। भावना बेटा समझ में आ गया? अब सीधा क्वेश्चन सोल्व कराने दिखाता हूं, आओ डायग्राम बना के देखेंगे बेटा, आओ सीधा सीधा क्वेश्चन सोल्व करा के दिखाऊंगा। आपके पास मैंने एक दो तीन चार पांच स्टेटमेंट दी, आपके पेपर में पांच स्टेटमेंट नहीं आने वाली, आपके पेपर में पांच स्टेटमेंट नहीं आने वाली, आपके पेपर में केवल दो स्टेटमेंट आएंगे और दो स्टेटमेंट से हमारा आंसर आएगा। आप यहां पे देखिए, पहले मैंने सारे सम वाले लिए हैं, उसके बाद सारे मैंने ऑल वाले लिए हैं, उसके बाद सारे मैंने नन वाले लिए हैं, उसके बाद सारे मैंने सम नोट वाले लिए हैं। एक बार हो जाए सब खत्म करा दूंगा, फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करना आराम से। तो सबसे पहले हम सम को सॉल्व करते हैं। सम क्या होता है बेटा, सम को कैसे आंसर करना है? सबसे पहले हम सम को सॉल्व करते हैं। तो आइए हम सम को सॉल्व करते हैं। अगर मैंने एक स्टेटमेंट दिया मेरे बच्चों, अगर मैंने एक स्टेटमेंट दिया, मैंने स्टेटमेंट दिया ऑल ए आर बी, ये मेरा पहला कथन था। दूसरा कथन था ऑल बी आर सी। पहला कथन था ऑल ए आर बी, यानी सभी ए बी हैं, हिंदी में भी दिखाई देगा आपको वो, सभी ए बी हैं क्योंकि हमारे पास बच्चे बाइलिंगुअल जुड़े हैं, और सभी बी सी हैं, और सभी बी सी हैं। तो अगर मैंने यहां पे ये है हमारे कथन, कथन बोले तो इनको कहते हैं हम स्टेटमेंट, इनको कहते हैं स्टेटमेंट। नीचे मैं लिख रहा हूं बेटा कंक्लूजन, कंक्लूजन होता है निष्कर्ष। तो निष्कर्ष देखते हैं बेटा, पहला निष्कर्ष मैंने लिखा सम ए आर सी, दूसरा कंक्लूजन मैंने लिखा सम सी आर ए, तीसरा कंक्लूजन मैंने लिखा some A R B, some A R B. चौथा कंक्लूजन मैंने लिखा सम बी आर ए, और हमें बताना है कौन कौन सा कंक्लूजन सही है। पांचवा कंक्लूजन लिखा सम बी आर सी, या पांचवा छठा बाद में दूंगा। देखो बेटा सम में क्या देखना, ट्रिक्स लिखो, ट्रिक तरीका क्या है, सम में या तो आधा आधा या पूरा सर्कल कॉमन होना चाहिए, बस ये ट्रिक है, आंसर आ जाएगा। सम में या तो आधा या पूरा सर्कल कॉमन होना चाहिए, या तो आधा या पूरा सर्कल कॉमन होना चाहिए। आइए बेटा इसका डायग्राम बनाते हैं। अगर आप इसका डायग्राम बनाएंगे ऑल ए आर बी, तो डायग्राम क्या बनेगा मेरे बच्चे, ये बना ऑल ए आर बी, हमने इसको ए मान लिया, हमने इसको बी मान लिया, ऑल ए आर बी। उसके बाद ऑल बी आर सी, सारा का सारा बी जो है वो सी है। पहले बताओ डायग्राम बनाना आया सभी को? यस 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 कमेंट कीजिए। क्या ये डायग्राम आ गया बेटा? हाँ या ना में कराइए। अरे 150 भी बढ़िया तरीका, ये भी बढ़िया तरीका, दोनों अपने आप में जबरदस्त तरीके हैं। बस आज ही की क्लास में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आज ही की क्लास में क्वेश्चन सॉल्व करा के भेजूंगा आपको। छुट्टी तभी करूंगा जब क्वेश्चन सॉल्व करने लग जाओ, जब कहोगे सर CGL के क्वेश्चन हमने पहली क्लास में सॉल्व कर दिए, जब आप यूं कहोगे सर CGL के क्वेश्चन हमने पहली क्लास में सॉल्व कर दिए। मेरे भाई मैंने कहा ऑल ए आर बी, ये रहा ऑल ए आर बी, सारा का सारा ए बी है, सारा का सारा बी सी है। अब बेटा सब में या तो आधा सर्कल कॉमन हो या पूरा सर्कल कॉमन हो, या तो आधा सर्कल कॉमन होना चाहिए या पूरा सर्कल कॉमन होना चाहिए। आओ बेटा चेक करते हैं सम ए आर सी, क्या ए और सी का आधा या पूरा सर्कल कॉमन है? क्या ए और सी का आधा या पूरा सर्कल कॉमन है? बेटा ए सी के अंदर बैठा है, पूरा का पूरा ए सी है, ए और सी में ये कॉमन है। देखो यही एरिया ए का भी है, यही एरिया सी का भी है, तो जब यही एरिया ए का है, यही एरिया सी का है, तो ये सही होगा। आपको देखना है क्या सी और ए में कॉमन है, यही एरिया ए का है, यही एरिया सी का है। भाई सी के अंदर ए बैठा हुआ है तो ए और सी का पूरा भी कॉमन है और पूरा कॉमन है तो आधा, तो या तो आधा कॉमन हो या पूरा कॉमन हो, या तो आधा कॉमन हो या तो पूरा कॉमन हो। बच्चे ये क्या होगा? ये भी सही होगा। ये क्या होगा बच्चे? ये भी सही होगा। उसके बाद ए और बी को देखना है, क्या ए और बी में कॉमन है? सारा का सारा ए बी के अंदर है, अरे पूरा का पूरा सर्कल कॉमन है, सारा का सारा ए बी के अंदर है, पूरा का पूरा सर्कल कॉमन है, तो ये भी क्या होगा बच्चे? सही होगा। ये भी क्या होगा बच्चे? सही होगा। उसके बाद मेरे भाई सम बी आर ए, ए और बी में देखो कॉमन है, ए और बी, ए और बी में कॉमन है, ये रहा, ये ए और बी का कॉमन है, तो बच्चे ये भी क्या होगा? सही होगा। ये भी क्या होगा बच्चे? सही होगा। अब नंबर पांच आप बताओ सही है या गलत? सम बी आर सी सही है या गलत है? बी और सी में देखो कुछ कॉमन है या नहीं। और छठा बताओ सम सी आर बी, तो सम वाला केस आप समझ गए हो, सम वाला केस आप समझ गए हो, हाँ या ना में जवाब दीजिए। पांचवा छठा आप बताएंगे सही है या गलत है।
पांचवा छठा आप बताएंगे सही है या गलत है, जल्दी बताइएगा बच्चे। ये पांचवा छठा आप बताओ सही है या गलत है, जल्दी बताओ। पांचवा छठा बेटा आप बताएंगे सही है या गलत है। पांचवा छठा बताओ बेटा सही है या गलत है, जल्दी बताओ। सब में बेटा कॉमन देखना है, या तो आधा सर्कल कॉमन हो या पूरा सर्कल कॉमन हो। सम बी आर सी, सम बी आर सी, क्या बी और सी में कुछ कॉमन है? ये रहा बी, ये रहा बी, ये बी सी के अंदर है, ये पूरा का पूरा बी है, ये पूरा का पूरा बी सी के अंदर है तो कॉमन है। पूरा का पूरा बी सी के अंदर है, कॉमन है, तो ये क्या होगा बेटा सही। सी और बी में फिर से कॉमन है बेटा, जब हमने ये देख लिया तो पूरा का पूरा बी सी के अंदर है, कॉमन है, तो ये भी क्या होगा, सही होगा। उम्मीद करता हूं बेटा चीजें आपको समझ में आ गई होगी। सम वाला केस समझ में आया बेटा? सम वाला केस समझ में आया? हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। क्या सम वाला केस आपको समझ में आया? एक सवाल और दूंगा, धमाका हो जाएगा। पहला मैंने कहा ऑल ए आर बी, आप ही बताएंगे बेटा कौन सा सही है। दूसरा मैंने लिखा some B R C, some B R C, देखते हैं हमारा बच्चा कौन बताएगा। कंक्लूजन मैंने लिखे, कंक्लूजन ये हमारा क्या होता है बेटा, स्टेटमेंट होता है, कथन। ये निष्कर्ष मैंने लिखा सम ए आर सी, पहला कंक्लूजन मैंने लिखा सम ए आर सी और दूसरा कंक्लूजन मैंने लिखा सम सी आर ए, तीसरा कंक्लूजन मैंने लिखा सम ए आर बी, चौथा कंक्लूजन मैंने लिखा सम B R A. Hindi medium वालों के लिए भी लिख देता हूं बेटा, तब तक आप अपने उत्तर बता दो क्या बनेगा। यहां पे मैंने लिखा सभी ए बी है, यहां पर मैंने लिखा सभी ए बी है, यहां पर मैंने लिखा कुछ बी सी है। देखो यहां कुछ याद नहीं करना, 150 वाले में बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ती थी, इसलिए मैंने 150 की बजाय ये कर, यहां कुछ याद नहीं करना, बस नॉर्मल से जो तरीके बता रहा हूं उसी से अपना सॉल्व हो जाएगा। कुछ ए सी है, कुछ सी ए है, कुछ ए बी है, कुछ ए बी है, कुछ बी ए है, कुछ बी ए है। आओ बच्चे इसका डायग्राम बनाते हैं और बताते हैं कौन सा सही है। All A R B, all A R B का डायग्राम तो ये बनेगा बेटा, ये ए ले लिया और ये हमने ले लिया B, all A R B. Some B R C, अच्छा सम बी आर सी में बताओ ऊपर वाला बनेगा नीचे वाला बनेगा। एक तो मैंने लिया ऑल ए आर बी, अब सम बी आर सी का डायग्राम ये बनना चाहिए सम बी आर सी का डायग्राम, या ये बनना चाहिए सम बी आर सी का डायग्राम, ऊपर वाला बनना चाहिए नीचे वाला। मिनिमम ओवरलैपिंग रूल में ये ज्यादा अंदर घुस गया है, सी का एरिया अपना एरिया इसको भी दे दिया, इसको भी दे दिया, इसने अपना एरिया ज्यादा अंदर दे दिया है। अगर इसने अपना अंदर ज्यादा एरिया अंदर दिया है तो ये नहीं बनेगा, ये बनेगा। ये था बेटा एरिया कवर करने वाला रूल।
अब यहां पे देखते हैं सम ए आर सी, क्या ए आर सी में कुछ कॉमन है? ए और सी में कुछ भी कॉमन नहीं है, ए अलग है सी अलग है। ए और सी में कुछ भी कॉमन नहीं है, अगर ए और सी में कुछ भी कॉमन नहीं है तो बेटा ये गलत होगा, ये भी गलत होगा, क्योंकि ना तो ए का एरिया सी के साथ कॉमन है ना ही सी का एरिया ए के साथ कॉमन है, तो ये गलत होगा। तो पहला और दूसरा हो गया मेरे बच्चे गलत। अब आते हैं तीसरे और चौथे, सम ए आर बी, क्या ए और बी में कुछ कॉमन है? ए और बी में पूरा कॉमन है बेटा, ए का पूरा सर्कल बी के अंदर है, ए और बी में तो कॉमन है। अगर ए और बी में कॉमन है तो ये सही हो गया, ए और बी में कॉमन है तो ये सही हो गया, ए और बी में कॉमन है तो सही हो गया। बताओ बेटा सम वाला केस क्लियर हुआ या नहीं क्लियर हुआ आप लोगों को? क्या सम वाला केस आप लोगों को क्लियर हुआ या नहीं क्लियर हुआ? हाँ या ना में जवाब दीजिए मेरे बच्चे। उम्मीद करता हूं सम वाला केस हमारे एक एक बच्चे को क्लियर हो गया होगा। अब सम वाले बड़े बड़े क्वेश्चंस क्लियर हो गए बेटा, एकदम सही। अच्छा एक पांचवा और बताओ, बताओ सही है या गलत। पांचवा में लिखा सम सी आर बी, क्या सी और बी में कुछ कॉमन है? क्या सी और बी में कुछ कॉमन है? हाँ जी, सी और बी में कॉमन है, ये रहा, ये सी और बी में कॉमन है। अगर ये सी और बी में कॉमन है तो पांचवा भी सही होगा। उम्मीद करता हूं बेटा चीजें समझ में आ गई होंगी, हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। एकदम clear, crystal clear, cut to cut clear, मजा आ गया बातचीत में सबको समझ के? नहीं बेटा, फार्मूला बुक मेरी नहीं है, वो हमारे पब्लिकेशन की, लेकिन मेरी नहीं है। अब ये वाला डायग्राम करते हैं। अब ये देखो कितने सारे स्टेटमेंट है, इतने सारे स्टेटमेंट से हम वेन डायग्राम बनाएंगे और फिर देखेंगे कौन सा सही है कौन सा गलत है। बेटा मजा आने वाला है। आओ पहले स्टेटमेंट कितनी सारी, आपके पेपर में इतनी स्टेटमेंट नहीं मिलेंगी, थोड़ी बहुत मिलेंगी, दो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट, चार पांच स्टेटमेंट बैंकिंग में, क्योंकि स्पेशल बैच है तो यहां बैंकिंग लेवल तक बढ़ाएंगे। भारतवर्ष का कोई सवाल आ जाए बेटा ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर सकते, हम वेन डायग्राम से आपको पढ़ाएंगे। अब यहां पे समझिए बेटा, फर्स्ट वन को रिपीट करूं यहां पे, first one sum A R C, क्या ए और सी में कुछ कॉमन है? ए अलग है, सी अलग है, कुछ भी कॉमन नहीं है, इसलिए गलत है। सी और ए में कुछ कॉमन है, ए अलग है, सी अलग है, कुछ भी कॉमन नहीं है। अगर कॉमन नहीं है तो नहीं होगा। मेरे बच्चे जो लेट जुड़ेगा उसको नहीं समझ में आएगा, आज की क्लास अटेंड नहीं करके कल की क्लास अटेंड करेगा नहीं समझ में आएगा। बिल्कुल टाइम से जुड़ा करो, बिल्कुल टाइमली अटेंड किया करो, आपको एक एक चीज समझ में आएगी। मैं आपके कमेंट आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा कि कितने बच्चों को चीजें समझ में आई हैं। अब मेरे भाई इसका डायग्राम बनाते हैं, चलो इसका डायग्राम बनाते हैं। इन्होंने कहा ऑल ए आर बी, क्या ऑल ए आर बी, हाँ या ना में जवाब देते रहिए फटाफट। क्या ऑल ए आर बी का ये डायग्राम मैंने सही बनाया है? ऑल ए आर बी, हाँ या ना में जवाब दो। इसको मैंने ए ले लिया, इसको मैंने बी ले लिया, ऑल ए आर बी का डायग्राम मैंने सही बनाया। फिर है ऑल बी आर सी, सारा का सारा बी सी है, सारा का सारा बी सी है, तो ये डायग्राम भी मैंने सही बनाया, ऑल बी आर सी। ये दोनों डायग्राम मैंने सही बनाए।
जल्दी बताओ बच्चे, फिर ये सम ए और बी कैसे हो गया? आपने डायग्राम तो ए और बी का बताया था, कौन सा ए और बी का बताया था बेटा? यहाँ पे देखो हमने जो बताया था वो ए और सी का डायग्राम था, ए और सी, ए और बी का ये रहा, ए और बी में हमने कॉमन देख लिया, क्या दिक्कत है बेटा? यहाँ भी हमने कॉमन देख लिया, क्या दिक्कत है? अब और समझ में आएगा, यहां तक क्लियर हो गया, हाँ या ना में जवाब देते जाइए। अब डी और ई अभी नहीं पता, डी और ई कहां छोड़ दो। नन सी आर डी, कोई भी सी डी नहीं है, कोई भी सी डी नहीं है तो सी और डी के बीच में क्रॉस रिलेशन बेटा, कोई भी सी डी नहीं है, सी और डी के बीच में क्रॉस रिलेशन है, कोई सी डी नहीं है। फिर ऑल डी आर ई, जितने भी डी है वो ई है, जितने भी डी है वो ई है, जितने भी डी है वो ई है, इनके बीच में क्रॉस रिलेशन है, जितने भी डी है वो ई है। और उसके बाद सम ई आर एफ, अब सम ई आर एफ का डायग्राम बेटा ये बनाना पड़ेगा, अगर एफ अंदर घुसाएंगे तो ज्यादा एरिया खपा देगा, तो बाहर रखना है सम ई आर एफ, तो सम ई आर एफ ये डायग्राम बन गया। ये सवाल था, इस सवाल का ये डायग्राम बन गया। अब खटाखट खटाखट देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है। जिनको नहीं, केवल कॉमन देखना बेटा, या तो थोड़ा सा एरिया कॉमन हो या ज्यादा एरिया कॉमन हो, कोई दिक्कत नहीं बेटा, या तो थोड़ा सा एरिया कॉमन हो या ज्यादा एरिया कॉमन हो, हमारा आंसर उससे आ जाएगा। अब फटाफट फटाफट से देखते हैं बेटा, आपको बताते हैं, समझ में ना आए तो मुझे बताइएगा, 110% आप समझ के जाएंगे। आपको बताना सम ए आर सी, क्या ए और सी में कुछ कॉमन है? चेक करो, ये रहा बेटा ए, ये रहा बेटा सी, सी बड़ा सर्कल है, ए और सी में बिल्कुल कॉमन है बेटा, ए का सारा का सारा सर्कल सी के साथ कॉमन है। अगर ए का सारा का सारा सर्कल सी के साथ, आधा सर्कल कॉमन हो या पूरा सर्कल कॉमन हो वो सही होगा, तो ये मेरे बच्चे क्या हो गया सही, तो ये भी सही हो गया, क्योंकि ए और सी में पूरा सर्कल कॉमन है तो ए और सी में कॉमन है, हमें तो कॉमन देखना है, क्या ए और सी में कॉमन है? ये रहा ए, ये इसी सी के अंदर ये कॉमन है, चाहे थोड़ा कॉमन हो चाहे सारा कॉमन हो तो सही होगा, पहला भी सही दूसरा भी। बताओ बेटा सम बी आर डी, क्या बी आर डी ये तीसरा चौथा सही हो गया गलत होगा? क्या बी और डी में कुछ कॉमन है? क्या बी और डी में कुछ कॉमन है? चेक करो बेटा, इन्होंने कहा कि बी और डी में कॉमन होना चाहिए, डी और बी में कॉमन होना चाहिए। चेक करो बी और डी में कुछ कॉमन है? आप कहेंगे नहीं सर, बी का सर्कल अलग है, डी का सर्कल अलग है, डी का सर्कल अलग है, बी का सर्कल अलग है, तो बी और डी में क्या है बेटा? कॉमन नहीं है। कॉमन नहीं है तो क्या होगा बच्चे? ये भी गलत होगा और ये भी गलत होगा। यहां तक की बात कितनों को समझ में आई बेटा बताइएगा। नहीं कॉमन है तो बेटा बताएंगे हम कॉमन नहीं है, कॉमन नहीं है तो हम बताएंगे कि यहां पे कॉमन नहीं है। हाँ या ना में जवाब दो बच्चे, बात समझ में आ गई? एक एक बच्चे को क्लियर हो रहा है? वेन डायग्राम से करा रहा हूं, 150 से तो मैंने आपको पहले ही बता रखा है बेटा, 150 से तो मैंने मैराथन भी लगा रखी है, लेकिन वेन डायग्राम से भी हमारे बच्चों को पढ़ना था तो वेन डायग्राम से भी बता दिया बेटा मैंने।
क्लियर हो गया, समझ में आ गया? अगले पर चलते हैं बेटा, ए और बी, ए और बी, क्या ए और बी में कुछ कॉमन है? थोड़ा सा भी कॉमन हो या पूरा सर्कल कॉमन हो? ये रहा बेटा ए, ये रहा बेटा बी, पूरा कॉमन है। ए का पूरा का पूरा सर्कल बी के अंदर है, ए का पूरा का पूरा सर्कल बी के अंदर है, ए और बी में कॉमन है। अगर ए और बी में कॉमन है तो ये भी सही होगा और ये भी सही होगा, क्योंकि ए और बी में तो कॉमन है। हाँ या ना में जवाब दो बेटा। तो पांच और छह में हमें कॉमन दिखाई दिया, तो कितना आसान है बेटा, बस कॉमन ढूंढना है, चाहे थोड़ा कॉमन हो चाहे सारा कॉमन हो। जो मैंने स्टैंडर्ड डायग्राम बता दिए वही स्टैंडर्ड डायग्राम रहने वाले हैं और कोई चेंज नहीं करना। और मैं कह रहा हूं बेटा क्वेश्चन अभी खटाखट सॉल्व करोगे, अभी स्क्रीन पे क्वेश्चन कराऊंगा, मजा ना आए तो बेटा मुझे बता देना कि सर मजा नहीं आया। अभी हंड्रेड परसेंट आप एक एक बच्चा समझ के जाएगा, बस स्टैंडर्ड डायग्राम का पता होना चाहिए। उसके बाद बेटा सम में बेटा अपोजिट सेम होता है। अगर ए और बी सेम हो गया तो बी और ए सही मिलेगा, अगर ए और सी सेम हो गया तो सी और ए सही मिलेगा। अपोजिट वाला सही होता है सम के केस में। अगर ए और सी सही है तो सी और ए भी सही होगा, अगर ए और बी सही है तो बी और ए, क्योंकि एरिया तो कॉमन उन्हीं का है, थोड़ा हो या ज्यादा। जब ए का बी के साथ कॉमन है तो बी का ए के साथ भी कॉमन होगा, ए का सी के साथ कॉमन है तो सी का ए के साथ भी कॉमन होगा। कॉमन होना चाहिए, अपोजिट भी फॉलो होगा। उसके बाद बेटा ए और डी में देखना है, ए और डी, क्या ए और डी में कुछ कॉमन है? ए और डी में कुछ कॉमन है? भाई साहब ए अलग है, डी अलग है, उनके बीच में तो संबंध ही नहीं है। जब संबंध ही नहीं है तो उसको काटा लगाओ। बी और सी, क्या बी और सी में कुछ कॉमन है? ये रहा बेटा बी, ये रहा बेटा सी, बी और सी में कॉमन तो है, ये रहा बी, बी सी के अंदर है, बी सी के अंदर है, कॉमन है। तो अगर बी और सी में कॉमन है, अगर बी और सी में कॉमन है, अगर मेरे बच्चे बी और सी में कॉमन तो सी और बी में भी होगा, तो ये भी सही है, ये भी सही है। अपोजिट हमेशा सही होता है। सर ये तो बच्चे वाले क्वेश्चन लग रहे हैं, ये पूरा चैप्टर ही बच्चों वाला है। तरीके से, ऐसे तरीके से बता दूंगा पूरे चैप्टर में ही मजा आ जाएगा आपको। आप कहोगे सर पूरा चैप्टर क्लियर हो गया, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है। उसके बाद मेरे बच्चे डी और ई, इसके बीच मेरा रिलेशन बता, डी और ई, डी और ई कहां है? ये रहा डी, ये रहा ई। क्या डी और ई में कॉमन है? बिल्कुल कॉमन है बेटा। क्या डी और ई में कॉमन है? ये रहा पूरा का पूरा डी ई के अंदर है, पूरा का पूरा डी ई के अंदर है। तो ए और डी में किसमें कॉमन है बेटा? डी और ई में कॉमन है। तो डी और ई में कॉमन है तो मेरे बच्चे ये क्या होगा? ये सही होगा। अब डी और एफ में कॉमन देखना बेटा, क्या डी और एफ में कॉमन है? नहीं बच्चा, ये डी का सर्कल है, ये एफ का सर्कल है, कुछ भी कॉमन नहीं है। डी अलग है, एफ अलग है, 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 तो कॉमन नहीं है, तो क्या होगा? गलत होगा। सम डी आर एफ। बात समझ में आ गई बेटा? ये क्या होगा बेटा? ये गलत होगा। डी और एफ में कुछ भी कॉमन नहीं है तो नंबर 11 क्या होगा? ये गलत होगा। सर हमको वेन डायग्राम से नहीं करना, तो बेटा 150 से भी करा दूंगा। और बताओ, इसको दो तरीके से बता दूंगा आपकी क्लास में, 150 से भी, लेकिन अभी नहीं, अभी तो हम वेन डायग्राम से ही करेंगे।
आ गया बेटा समझ में? कोई एक बच्चा जो ये कहे कि सर अपने को समझ में नहीं आया, कितना सिंपल तरीका, दिमाग नहीं लगाना, नहीं तो सिखाते हैं कि इसको सोचो ये इसके अंदर, कुछ नहीं करना बेटा, सिंपल सी चीज है। अभी मैंने सम का केस क्लियर किया, पहले मैं, पहले मैंने आपको डायग्राम बनाने सिखाए, पहले मैंने आपको डायग्राम बनाने सिखाए कि भाई साहब ऑल का डायग्राम ये बनेगा, ऑल कार्स आर बसेस। कई ऐसे भी बताते हैं कि यही डायग्राम कार का हो सकता है, इसी के ऊपर बस बनेगा, वो बाद की बात है बेटा, पॉसिबिलिटी में पढ़ेंगे, उसकी जरूरत नहीं, उसके लिए मैं अलग तरीका बताऊंगा। सम का डायग्राम मैंने ये बताया है, नन का डायग्राम मैंने ये बताया है, सम नॉट का मैंने ये बनाया कि कुछ एरिया इसके अंदर नहीं हो। उसके बाद मेरे बच्चे मैंने आपको बताया कि all A R B some B R C, all A R B some B R C, तो ये डायग्राम सही है, ये गलत है, ये अंदर नहीं घुसाना आपको, कम से कम एरिया काटना, ज्यादा एरिया उसको बचा के रखना, ज्यादा एरिया ये यहां पे बचा के रखा हुआ है, बाहर ये ज्यादा एरिया इसने अंदर दे दिया तो गलत होगा, ज्यादा एरिया क्या पूरा एरिया इसने अंदर दे दिया, इसने बाहर, बाहर ज्यादा एरिया बचा के, जो, जो ज्यादा एरिया कवर करे, ज्यादा एरिया बाहर रखे, ऐसे समझ लो, जो ज्यादा एरिया बाहर रखे, बस सिंपल सी बात है और कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद मैंने आपको बताया सम को कैसे सॉल्व करना है। सम में या तो आधा या पूरा सर्कल कॉमन होना चाहिए, ये सम की बात है। सम क्लियर हो गया बेटा सभी को? सबको सम क्लियर हो गया? Thank you बेटा, गॉड ब्लेस you. जो क्लास की शुरुआत से जुड़ेंगे, यूट्यूब पे भी मैंने लाइव कर रखा, कमेंट पढ़ लीजिएगा। जो क्लास की शुरुआत से जुड़े हैं बेटा उनको 100% समझ में आएगा। जो क्लास में लेट आए हैं, थोड़ी सी भी लेट हो गए, 15-20 मिनट की देरी से आए, तो बेटा फिर आपको समझ नहीं आने वाला। ठीक है, क्लास अभी चलेगी बेटा, क्लास कितनी लंबी होगी उसको छोड़ दो। अब हम ऑल पर आते हैं। ऑल, जैसे मैंने स्टेटमेंट दिया, स्टेटमेंट दिया, मैंने यहां पे लिखा ऑल ए आर बी, सभी ए बी हैं। ऑल को कैसे आंसर करना है, सभी ए बी है। ऑल का भी बेटा मजा आ जाएगा। दूसरा मैंने दिया all B R C, all B R C, सभी बी सी हैं। और मैंने यहां पे कंक्लूजन लिखे। कंक्लूजन होते हैं निष्कर्ष। पहला निष्कर्ष है all A R C. All को कैसे आंसर देना है, सम वाला तो आंसर देना सीख लिया आपने, अब ऑल वाला आंसर देना कैसे देना है। ऑल सी आर ए, सभी सी ए हैं। तीसरा ऑल बी आर ए, सभी बी ए हैं, सभी बी ए हैं। आओ बेटा पहले इसका डायग्राम बनाते हैं। जब हम इसका डायग्राम बनाते हैं ऑल ए आर बी, तो डायग्राम ये बनेगा। भाई जितने भी ए हैं वो सारे के सारे क्या हैं, बी। टच करके लिखा करो कि ये बी का है, ये ए का है, टच करके लिख दिया। All B R C, all B R C का डायग्राम ये बनेगा, ऑल बी आर सी। अब इसमें क्या देखना है बेटा, ऑल ए आर सी का मतलब है, ऑल ए आर सी का क्या मतलब है, ऑल ए आर सी ट्रिक क्या है, ट्रिक ए का पूरा सर्कल सी में होना चाहिए, बस ए का पूरा सर्कल सी में होना चाहिए, इसका यह मतलब है। पहले वाले का पूरा सर्कल दूसरे वाले में होना चाहिए, यहां ए का पूरा सर्कल सी में होना चाहिए, यह इसका मतलब है। अगर मैंने यहां पे लिखा ऑल सी आर ए, अगर मैंने लिखा ऑल सी आर ए, तो इसका मतलब है सी का पूरा सर्कल ए में होना चाहिए, सी का पूरा सर्कल ए में होना चाहिए, बस ये ध्यान रखना है। सम वाले में तो चाहे आधा हो चाहे पूरा हो कॉमन, लेकिन यहां पूरा सर्कल ही अंदर होना चाहिए, पूरा सर्कल ही कॉमन होना चाहिए। आइए मेरे बच्चे देखते हैं क्या बनेगा यहां पे। यहां पे हमें यह देखना है, यहां पे यह देखना है कि क्या ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है, क्या ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है? बिल्कुल ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है, तो यह सही होगा। बस इतनी सी बात का ध्यान रखना है कि क्या ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है। अगर आपने देख लिया ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है तो ये है सर, ये तो 150 से भी आसान है बेटा, दोनों अपने अपने तरीके हैं, मुश्किल है ये भी, लेकिन इसको आसान बनाया गया है, आपके लिए ट्रिक्स निकाल के इसको आसान बनाया गया है। दूसरे में आपको चेक करना है क्या सी का पूरा सर्कल ए के अंदर है। अरे भाई साहब सी का पूरा सर्कल ए के अंदर नहीं है, ए का सी के अंदर है, सी ए के अंदर नहीं है, इसलिए गलत है, इसलिए गलत है। उसके बाद क्या बी का पूरा सर्कल ए के अंदर है? क्या बी का पूरा सर्कल ए के? नहीं भाई साहब, ए बी के अंदर है, बी ए के अंदर नहीं है, तो यह भी गलत हो गया। क्या ऑल वाला आंसर देना आ गया आपको? ऑल वाले को कैसे आंसर देना मेरे बच्चे? ऑल वाला आंसर देना समझ में आ गया? आप ऑल वाले को कैसे आंसर देंगे? किसी को कोई दिक्कत परेशानी हो तो मुझे बताओ। सम वाले में कुछ देखना है कि कुछ है और कुछ नहीं है। ऑल वाले में पूरा सर्कल देखना, पहले वाले का पूरा सर्कल दूसरे के अंदर होगा तो आंसर होगा, नहीं है तो नहीं होगा, बस सीधी सी बात है। हाँ ना में जवाब दो बेटा फटाफट, यस या नो, यस या नो। मजा आ रहा है, बात में दम है, समझ आ रहा है सभी को? तो आपको क्या देखना है, क्या ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है? बिल्कुल ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है, सही है। क्या सी का पूरा सर्कल ए के अंदर? यहां उल्टा फॉलो नहीं होता, सम वाले में तो उल्टा सही होता है, यहां उल्टा सही नहीं होता। क्या सी का पूरा सर्कल ए के अंदर है? भाई साहब सी का पूरा सर्कल ए के अंदर का है, सी तो सबसे बड़ा है। यहां पे क्या बी का पूरा सर्कल ए के अंदर है? बी के पूरा सर्कल ए के अंदर का है, तो गलत है। आ गया बेटा समझ में? एक सवाल और देता हूं आपको, एक एक चीज समझाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। मैंने यहां पे लिखा all A R B, A B की जगह कुछ भी हो सकता है, all dogs are cats, all cats are rats, all rats are, कुछ भी हो सकता है बेटा, कुछ भी होगा वहां पे समझिएगा। दूसरा all A R B, ऑल बी आर सी, तीसरा all C R D, all C R D. Hindi लिखने की जरूरत है बेटा? हिंदी में जरूरत नहीं बेटा, ऑल का मतलब सभी होता है और ए बी की जगह कुछ भी हो सकता है। सभी ए बी हैं, हिंदी लिखने की जरूरत ही नहीं मेरे ख्याल से। सभी बी सी हैं, सभी बी सी हैं। अभी सवाल करा के भेजूंगा आपको SSC वाले। सभी सी डी हैं, पहली क्लास में सवाल करने लग जाओगे आप। सभी सी डी है। कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन है ऑल ए आर सी, सभी ए सी हैं। इतने में लिख के हटू बेटा, आपका आंसर स्क्रीन पे दिख जाना चाहिए मुझे। दूसरा है all B R D, all, all C R A. Opposite तो यहां फॉलो होगा ही नहीं बेटा, देखते ही काटा मार देना। ऑल वाले में अपोजिट फॉलो होता ही नहीं है, सभी सी ए हैं। ऑल वाले में अपोजिट वाला फॉलो होता ही नहीं है। तीसरा ऑल बी आर डी, सभी बी डी है। ये नया बैच स्टार्ट हुआ है बेटा, सभी बी डी है, ये नया बैच स्टार्ट हुआ है, बिल्कुल फ्रेश बैच कोड है zero seven. All D R B, उल्टे वाला तो फॉलो होगा ही नहीं बेटा, सभी डी बी हैं, उल्टे वाला फॉलो नहीं होगा यहां पे। जैसे सब में उल्टा फॉलो होता है, यहां फॉलो नहीं होगा। नंबर पांच, ऑल ए आर डी, सभी ए डी हैं, सभी ए डी हैं। और नंबर छह, ऑल डी आर ए, सभी डी ए हैं, सभी, अभी सवाल कराऊंगा आपको, सभी डी ए हैं। बेटा बताना, स्वाद नहीं आए तो बेटा जो कहोगे वो कर दूंगा। इतना बढ़िया मजेदार तरीका है ना, all A R B diagram बनाते हैं। ऑल ए आर बी, ये ए था और ये हो गया B, all A R B. All B R C, ये बी था और ये सी हो गया, all B R C. All C R D, ये सी था और ये डी हो गया, ऑल सी आर डी। अब सर्कल ढूंढना है आपको, क्या ढूंढना है कि क्या ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है, ए का पूरा सर्कल सी के अंदर है, ये सही है। क्या सी का पूरा सर्कल ए के अंदर है? अरे सी का पूरा सर्कल ए के अंदर नहीं है भाई साहब, ये गलत है। उल्टे वाला फॉलो नहीं होगा, सम वाले में उल्टा फॉलो होता है, यहां पर उल्टा फॉलो नहीं होगा। सम वाले में उल्टा फॉलो होता है, यहां ऑल वाले में उल्टा फॉलो नहीं होता, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। क्या बी का पूरा सर्कल डी के अंदर है? क्या बी का पूरा सर्कल, भाई साहब बी का पूरा सर्कल डी के अंदर है, बिल्कुल ये रहा बी का पूरा सर्कल, ये डी के अंदर है, ये सही है। लेकिन क्या डी का सर्कल बी के अंदर है? नहीं, डी तो सबसे बड़ा है तो वो उल्टा फॉलो नहीं होगा। क्या ए का पूरा सर्कल डी के अंदर है? ए का पूरा सर्कल, बिल्कुल बच्चे, ए का पूरा सर्कल डी के अंदर है, ए का पूरा सर्कल ये रहा, ए का पूरा सर्कल डी के अंदर है तो ये सही होगा। लेकिन क्या डी का पूरा सर्कल ए के अंदर है, डी का पूरा सर्कल ए के अंदर नहीं है, तो गलत होगा। एक तीन पांच यहां पे सही होगा। आप ऑप्शन में ऐसे ही बताएंगे एक तीन पांच। अभी मैं आपको सवाल कराऊंगा।
मैंने दो चीजें बताई हैं आपको, एक सम वाला और ऑल वाला, दोनों क्लियर हो गए बेटा। सम वाले और ऑल वाले को कैसे आंसर देना है, क्या ये बात क्लियर होगी कि सम वाले को और ऑल वाले को आप कैसे आंसर देंगे? हाँ या ना में मुझे जवाब देके बताइएगा। सम वाले सवाल को और ऑल वाले सवाल को आप कैसे आंसर में देंगे, मुझे ये बताइएगा। यस या नो में जवाब दो बेटा, क्लियर है या नहीं है? एक एक बच्चे को क्लियर हो गया, कोई दिक्कत परेशानी? पेपर में कैसे आएगा और कैसे आंसर करना है करवा दूं? पेपर में कैसे आएगा और कैसे आंसर करना है, एग्जाम में कैसे आना है, एग्जाम में कैसे आएगा बेटा वो करा दूं मैं आपको। चलो अभी रुक जाओ थोड़ी देर में। ये रहा, ये बेटा ऐसे स्टेटमेंट दी जाएंगी, इनको लिखो, इनको सही मानना है, इसको ये मानना है। उसके बाद ये होगा ऑप्शन नंबर ए अगर पहला सही है, बी अगर दूसरा सही है, सी दोनों आइदर और है, डी नाइदर और है। आइदर और नाइदर नॉर भी बताऊंगा कैसे बनता है, उस पर थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। पहले ये बता दो कौन सा सही है, जल्दी जल्दी बताओ बेटा, फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये मैंने CGL CHSL से छोटे छोटे सवाल निकाले हैं। सबसे पहले हम दो स्टेटमेंट वाले सवाल लेंगे, फिर तीन स्टेटमेंट वाले, फिर चार स्टेटमेंट वाले, फिर पांच स्टेटमेंट वाले। बैंकिंग लेवल तक को टच करेंगे, पॉसिबिलिटी भी कराएंगे, सब कुछ कराएंगे। जल्दी से सॉल्व करते हैं। ऑल रूम्स आर हाउसेज, कुछ नहीं करना बेटा, ये आर फॉर रूम हो गया, ऑल रूम्स आर हाउसेज। उसके बाद all houses are huts, H O U लिख दे बेटा, एच ओ यू लिख दो और इसको एच यू टी लिख दो ताकि कंफ्यूजन ना हो। उसके बाद आपको देखना सम हट्स आर रूम, क्या हट और रूम में कुछ कॉमन है? क्या हट में और रूम में कॉमन है? पूरा का पूरा कॉमन है। हट और रूम में कॉमन है, हट और रूम में कॉमन है, तो बच्चे ये क्या हो गया, सही हो गया। क्या हट और हाउसेज में कुछ कॉमन है? ये रहा हट, ये रहा हाउसेज, दोनों में कॉमन है। हाउस जो है वो हट के अंदर है, कॉमन है, पूरा सर्कल कॉमन है, सही होगा, दोनों के दोनों सही होंगे, बोथ ट्रू। आ गया बच्चे समझ में? दोनों के दोनों सही होंगे, बोथ ट्रू। हमारे बच्चों ने भेज दिया था कि दोनों सही हैं, और दोनों सही हैं तो ऑप्शन बाद में मिलेगा, वो चूज कर सकते हैं। दोनों सही हैं तो कि both first and second follow, option मिल जाएगा बेटा बाद में, ऑप्शन आपको बाद में मिल जाएगा। हम कहेंगे यहां पे दोनों सही है। जल्दी जल्दी बताओ बेटा, all monkey are rat, diagram मैं बनाऊंगा, आप देख के बताएंगे, बस डायग्राम मैं बना देता हूं। ऑल मंकी आर रैट, कोई डाउट हो तो पूछिएगा। इन्होंने कहा कि all monkey are rat, all rats are horses, all rats are horses, सभी चूहे जो है वो हॉर्सेज हैं। ऑल मंकी आर हॉर्सेज, आपको ये देखना मंकी का पूरा सर्कल हॉर्स के अंदर है, मंकी का पूरा सर्कल हॉर्स के अंदर है, मंकी का पूरा सर्कल हॉर्स के अंदर है, बिल्कुल है। ये रहा मंकी, मंकी का पूरा सर्कल हॉर्स के अंदर है, सही है। क्या रैट का पूरा सर्कल मंकी के अंदर है? क्या रैट का पूरा सर्कल मंकी के अंदर है? रैट का पूरा सर्कल मंकी के अंदर नहीं है बेटा, मंकी का रैट के अंदर है, रैट का मंकी के अंदर नहीं है, तो ये गलत हो गया क्योंकि उल्टा कभी बनता नहीं है। ऑल मंकी आर रैट का उल्टा ऑल रैट आर मंकी नहीं बनेगा।
तो केवल पहला सही हुआ। अब यहां पे केवल पहला सही हुआ तो ऑप्शन समझ में आया बेटा कैसे चूज करेंगे, क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए, केवल पहला सही हुआ। मैं आज की क्लास में केवल ऑल वाले सम वाले करा रहा हूं, कल वाले में सम नोट वाले और नन वाले करा दूंगा, क्या हो जाएगा? दो चार बातें और जोड़ूंगा, चैप्टर ही खत्म हो जाएगा। और बहुत अच्छे तरीके से करोगे बेटा। मेरा बेस्ट तरीका 150 भी है, मैं वेन डायग्राम से भी बहुत अच्छे तरीके से करा सकता हूं, 150 से भी बहुत अच्छे तरीके से करा सकता हूं, लॉजिकल डिडक्शन के रूल से भी मैं बहुत अच्छे से करा सकता हूं। एक ही चीज को मैं कई तरीके से सॉल्व करा सकता हूं। आओ बच्चे, कोई दिक्कत नहीं है। अगला जल्दी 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 बताएंगे बेटा। ऑल कोट्स आर आर्टिकल, जितने भी जो कोट है वो क्या है बेटा? आर्टिकल है। सम आर्टिकल आर चेयर, ये कोट है सी ओ ए टी। अब सम आर्टिकल आर चेयर ये बनाएंगे या बाहर निकालेंगे बेटा? देखो ये लिख दिया मैंने कोट, जितने भी कोट हैं वो आर्टिकल हैं। अब सम आर्टिकल आर चेयर, कुछ आर्टिकल चेयर है तो ये वाला बनाएंगे क्योंकि ये वाला अंदर ज्यादा एरिया दे रहा है, तो ऊपर वाला नहीं बनाएंगे, नीचे वाला बनाएंगे। मैं बार बार कह रहा था मिनिमम ओवरलैपिंग रूल कि ये करना है। अब हम यहां पे सॉल्व करेंगे मेरे भाई, सम कोट और चेयर। क्या कोट और चेयर में कुछ कॉमन है? आप ये देखिए कोट और चेयर में कुछ कॉमन है, कोट और चेयर में ऊपर वाले के हिसाब से तो कॉमन था तो फिर गलत हो जाता आपका। कोट और चेयर में कुछ कॉमन है, कुछ कॉमन नहीं है बेटा, तो ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि मिनिमम ओवरलैपिंग रूल, कम एरिया, इसका एरिया ज्यादा बाहर है, इसका ज्यादा एरिया अंदर है, तो जिसका ज्यादा एरिया अंदर होगा, जो ज्यादा एरिया शेयर कर रहा होगा, हम उसको नहीं बनाएंगे, नीचे वाले को बनाएंगे। उसके बाद है सम चेयर आर कोट। आपको यह देखना है क्या चेयर और कोट में कॉमन है? चेयर और कोट में कुछ भी कॉमन नहीं है तो गलत। नाइदर वन नोर टू, दोनों के दोनों यहां पे गलत होंगे, नाइदर वन नोर टू। तो मैंने क्या कहा था, या तो ये डायग्राम बनाएंगे या ये नीचे वाला बनाएंगे। यहां चेयर ज्यादा अंदर घुस गया, इसने ज्यादा एरिया अंदर दे दिया, बाहर कम एरिया रखा है, इसमें बाहर ज्यादा एरिया रखा है। ये मैंने आपको बताया था। कितनों का सही था बेटा, ईमानदारी से बताइएगा। ये वाला सवाल कितनों का सही है? प्रैक्टिस बैच लेके आएंगे बेटा आप सभी के लिए। ये उन बच्चों के लिए जो कह रहे थे कि सर हमारे वेन डायग्राम से करना है, वेन डायग्राम, तो वेन डायग्राम से मैंने आपको बता दिया। दोनों के दोनों गलत पाए गए बच्चे, समझ में आ गया सभी को। तो दोनों के दोनों क्या है यहां पे, ये गलत पाए गए हैं। जल्दी जल्दी से करेंगे बेटा, कोई समस्या नहीं है, प्यार से प्रेम से हम सवाल करेंगे। यहां पे तीन स्टेटमेंट वाले भी ले लूंगा। अभी किसी ने कहा कि सर तीन स्टेटमेंट वाले कहा ही नहीं करा रहे, कर लो बेटा तीन स्टेटमेंट वाले, अपन को दिक्कत थोड़ी है। ये रहे तीन स्टेटमेंट वाले, चार स्टेटमेंट ले लो, तीन स्टेटमेंट ले लो, मैं सब कराऊंगा। आज ही के क्लास में क्वेश्चन सॉल्व है, लेकिन दो ही केस कराए, ऑल वाले सम वाले। कल की क्लास में सम नोट वाले और नन वाले चारों केस हो जाएंगे, फिर जितनी स्टेटमेंट हो बल्ले बल्ले हो जाएगी। मजे से करते रहो बेटा, कोई रोकने वाला है ही नहीं तुम्हें। ये वाला डायग्राम आप स्वयं ही बनाएंगे, मैं इसमें कोई हेल्प नहीं कर रहा।
सर यूट्यूब पर ये टॉपिक पूरा करवाओगे क्या? आप कहेंगे तो बेटा पूरा टॉपिक करवा देंगे हम। और बताओ, नए बैच मेरा स्टार्ट हो रहा है बेटा, और हर बैच को मैं नए तरीके से पढ़ाता हूं। किसी बैच में कोई तरीका करवा देता हूं, किसी बैच में, किसी बैच में 150 से कराया, और इस बैच में मैंने इससे सर हम लोगों को वेन डायग्राम से नहीं बताए थे आप, तो क्या हो गया बेटा? किसी बैच में वेन डायग्राम से करवा देता हूं, किसी में 150 से करा देता हूं, किसी में लॉजिकल डिडक्शंस। जल्दी जल्दी बेटा, सम बुक्स आर ENGLISH, क्या बनेगा बेटा? कुछ बुक्स क्या है ENGLISH. सम का डायग्राम ये होता है, सम बुक्स आर ENGLISH, ये है बुक, क्योंकि बांग्ला भी आ रहा है फिर। Some English is Hindi, some English is Hindi. अब ENGLISH और हिंदी का ये मत बनाना, ये ज्यादा अंदर काट गया है। सम ENGLISH इज हिंदी का ये बनाएंगे, सम ENGLISH आर हिंदी ये बनेगा। All Hindi is Bangla, all Hindi is Bangla, ये आ गया ऑल हिंदी इज बांग्ला, ये रहा बेटा all Hindi is Bangla. Some Hindi is book, आपको देखना है कि सम हिंदी इज बुक, क्या हिंदी और बुक का कुछ कॉमन है? भाई बुक अलग है, हिंदी अलग है, इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ये गलत हो गया। तो पहले वाला क्या है बेटा? गलत हो गया। बात समझ में आ गई बेटा? आ गया एकदम ओके रिपोर्ट बेटा, ये समझ में आ गया। तो पहले वाला क्या हो गया बेटा? ये गलत हो गया। सभी के कमेंट आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। सम बांग्ला इज बुक, क्या बांग्ला और बुक में कॉमन है? भाई साहब बुक ये रहा और बांग्ला ये रहा, बांग्ला और बुक में कुछ कॉमन है ही नहीं, अलग अलग सर्कल है, तो ये भी क्या हो गया बेटा? गलत हो गया। ऑल बांग्ला इज ENGLISH, अगर ऑल बांग्ला इज ENGLISH की हम बात करेंगे, ऑल बांग्ला इज ENGLISH, तो बेटा आपको यह बताना है कि बांग्ला का पूरा सर्कल ENGLISH के अंदर है। बांग्ला का पूरा सर्कल, ऑल का मतलब ये होता है, क्या बांग्ला का पूरा सर्कल ENGLISH के अंदर है? नहीं बेटा, उनका थोड़ा सा एरिया तो है, लेकिन बांग्ला का पूरा सर्कल ENGLISH के अंदर नहीं है, तो ये क्या हो गया बेटा? गलत। लेकिन अगर ये होता कि सम ENGLISH इज बांग्ला, तो क्या सम बांग्ला इज ENGLISH, तो क्या ये सही होता? सम बांग्ला इज ENGLISH. आपको अब यह देखना था कि क्या बांग्ला और ENGLISH में कुछ कॉमन है? बिल्कुल कॉमन है, ये वाला एरिया बांग्ला और ENGLISH में कॉमन है, थोड़ा एरिया तो कॉमन है, तो अगर ये होता तो सही हो जाता, तो अगर ये होता, क्योंकि बांग्ला और ENGLISH में ये रहा बेटा, ये ENGLISH है, ये बांग्ला है, ये रहा बेटा बांग्ला और ENGLISH में कॉमन। अगर हम बांग्ला और ENGLISH में कॉमन की बात करें तो ये रहा बांग्ला और ENGLISH में कॉमन, ये ENGLISH है, ये बांग्ला है, थोड़ा एरिया तो कॉमन है। अगर थोड़ा एरिया कॉमन है वो तो सही होता, लेकिन यहां पे अलग अलग है, तो ये भी गलत होगा मेरे बच्चे, और ये भी गलत होगा। हम कहेंगे none follow, option number A. ईमानदारी से बताइएगा कितनों को समझ में आ गया, ईमानदारी से बताओ कि सर समझ में आ रहा है। मैं तो देखो प्रयत्न करूंगा और अच्छे से पढ़ाने का प्रयत्न करूंगा, हर बैच में बेहतर पढ़ाने का प्रयत्न करते हैं कि बेस्ट टू बेस्ट चीजें हम अपने बच्चों को बताएं, बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट हम अपने बच्चों को बताएं, हमारे बच्चों का कोई कंटेंट ही गलत ना हो। इस तरीके से मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं।
इस तरीके से आपको बताना चाहते हैं। हाँ या ना में जवाब दीजिएगा बेटा, ऐसा है या नहीं है? मजा आ गया एकदम से, एकदम से धूम धड़ाके से सॉल्व हो रहा है, जल्दी बताओ। यस, तीन स्टेटमेंट आ गई तो क्या दिक्कत है बेटा, चार स्टेटमेंट आ जाए, पाँच स्टेटमेंट आ जाए, अपन तो नहीं डरता, कर देंगे सॉल्व। आ जाओ बेटा, अगले का जवाब दो फटाफट, आप खुद ही बताएँगे बेटा, टेक your time, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ बीस तीस सेकंड का, फटाफट से सॉल्व करेंगे। तो कुछ याद रखने लायक नहीं। हाँ, हंड्रेड फिफ्टीज में कुछ वैल्यूज को याद करना था। मेरे बच्चे दिल्ली पुलिस के हो, सीपीओ के हो, कांस्टेबल के बच्चे हो, यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, यूपी कांस्टेबल की, यूपीएसआई की, मध्य प्रदेश के, भोपाल के, जहाँ जिस मर्जी की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम कवर होगा। बैंकिंग लेवल तक लेके जाएँगे, बैंकिंग लेवल तक लेके जाएँगे। थोड़ा सब्र रखिएगा, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको। जल्दी जल्दी बताओ बेटा कौन सा बनेगा। चार स्टेटमेंट आ जाए तब भी खतरा नहीं है, पाँच स्टेटमेंट आए तब भी, ये हंड्रेड परसेंट आएगा। Most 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 important chapter है, इसलिए स्टार्टिंग इसी से की इस बैच की। आएगा ही आएगा, इसमें से कोई एग्जाम ऐसा नहीं जिसमें सवाल ही ना, सिलोजिज्म का सवाल आता ही आता है, आता ही आता है। अभी मैं आपको सम और ऑल वाले करा रहा हूँ, जहाँ नन वाले और सम नोट वाले आएँगे वो कल करा दूँगा, फिर प्रैक्टिस करा दूँगा, प्रैक्टिस भी तो कराऊँगा भाई। तो भाई सम ट्रीज आर जंगल, तो हमारे पास क्या बनेगा, some trees, some trees are क्या है बेटा, जंगल। ये सम ट्रीज आर जंगल हो गया। All jungle are cities, all jungle are cities, जितने भी जंगल है वो क्या है, सिटीज हैं। सम सिटीज आर रोड, अब सम सिटीज आर रोड का अंदर मत घुसाना, अंदर घुसाएँगे तो ज्यादा कट जाएगा। सम सिटीज आर रोड का ये बनेगा। ये रूल समझ में आ गया बेटा, डायग्राम कैसे बनाएँगे? सर एग्जाम में वेन डायग्राम से आता पिक्चर है, मूर्ख वो अलग चैप्टर आदित्य है। एक, एक चैप्टर का नाम है लॉजिकल वेन डायग्राम, वो अलग चैप्टर है, वो आपको अलग से पढ़ाएँगे। एक और चैप्टर हमारे पास वो है लॉजिकल वेन डायग्राम, जहाँ पिक्चर बनी हुई आएँगी, वो अलग चैप्टर है, वो आपको बताएँगे बाद में। सिलोइज्म अलग चैप्टर है, वेन डायग्राम अलग चैप्टर है, इस बात का ध्यान रखिएगा, वो अलग से पढ़ाया जाएगा। मिक्स मत करना चीजों को, मिक्स मत करना बेटा चीजों को। आओ बेटा, सम रोड आर ट्री, क्या रोड और ट्री में कुछ कॉमन है? रोड और ट्री में कुछ कॉमन नहीं है बेटा, ट्री बेचारा अंदर है, रोड बाहर है, कछु कॉमन नहीं है, तो ये गलत हो गया। क्या रोड का सारा सर्कल ट्री के अंदर है? रोड का सारा सर्कल ट्री के अंदर बिल्कुल नहीं है, तो ये गलत हो गया। सम का मतलब होता है कुछ, क्या सिटी और जंगल में कुछ कॉमन है? सिटी और जंगल में कॉमन है बेटा, ये रहा पूरा जंगल सिटी के अंदर है, पूरा जंगल सिटी के अंदर है तो कॉमन है। थर्ड बनेगा तो ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद करता हूँ कि बात समझ में आ गई होगी बच्चे को। तो यहाँ पे जो बनेगा some cities are jungle, some cities are jungle बनेगा।
आ गया बच्चे, एकदम ओके, क्लियर। हमने क्या बनाया, सम ट्रीज आर, अरे यार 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 मैंने डायग्राम गलत बना दिया, sorry. Some trees are jungle, I am sorry, diagram गलत बना दिया बेटा, डायग्राम पे तो ध्यान दिया ही नहीं, किसी ने मुझे बताया नहीं, डायग्राम गलत बता दिया। डायग्राम में था सम ट्रीज, मैंने पढ़ लिया ऑल, ये है सम ट्रीज आर जंगल, मैंने ऑल पढ़ लिया। सम ट्रीज आर जंगल तो ये बनेगा some trees are jungle. All jungle are cities, all jungle are cities तो ये बनेगा all jungle are cities. Some cities are road, some cities are road, ये बनेगा, ये बनना चाहिए था यार, मैंने, मैंने इसको ऑल मान लिया, I am sorry बेटा, मैंने इसको ऑल मानते हुए कर लिया, ऑल मानते हुए कर लिया बेटा, गलत कर दिया, डायग्राम गलत था, वो सभी ने पकड़ लिया, एक एक बच्चा पकड़ गया कि सर आपने गलती की, इसका मतलब दिमाग में चीजें सेट है तभी तो पकड़ लिया, तभी तो पकड़ लिया कि डायग्राम गलत है। अब है रोड और ट्री में कुछ कॉमन है, रोड अलग है ट्री अलग है, कुछ भी कॉमन नहीं है। क्या रोड का पूरा एरिया ट्री के अंदर है? रोड का पूरा एरिया ट्री के अंदर है? नहीं है। सिटी और जंगल में कुछ कॉमन है? सिटी और जंगल में कुछ कॉमन है? ये रहा सिटी, ये रहा जंगल, जंगल के अंदर सिटी मौजूद है, जंगल के अंदर सिटी मौजूद है, सही है। अभी भी आंसर थर्ड था, हमने डायग्राम गलत बना लिया था, आंसर पे फर्क नहीं पड़ा, लेकिन हमारा डायग्राम अब सही है बेटा। अब ये बता दो, यस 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 समझ आया नहीं समझ में आया, जल्दी बताओ बेटा, यस या नो, समझ में आया नहीं समझ में आया, क्लियर है। अगले पर चलते हैं बेटा, अगला सवाल हमें स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, वो ये रहा। आज के क्लास में केवल सम और ऑल वाले ही करेंगे, फटाफट से। ऑल बुक्स आर पेन, ये हो गया बेटा B, all books are pen, और ये हो गया pen. Some pens are pencil, तो ये हो गया पेन, और सम पेन्स आर पेंसिल ये बनेगा। क्यों अंदर नहीं लेके जाना उसको, अंदर नहीं लेके जाना, कभी बुक्स में लेके जाओ। सम पेन्स आर पेंसिल तो अंदर नहीं लेके जाना, बाहर ही रखना है। All pencils are school, all pencil इसको टच नहीं करना, और ये बनेगा all pencils are school, all pencils are school, ये बन गया बेटा ऑल पेंसिल्स आर स्कूल, बन गया डायग्राम। फिर से बता दूं बेटा, फिर से बता दूं, यही सेम डायग्राम बनना है, फिर से बता रहा हूं। देखो ऑल बुक्स आर पेन, तो हमने ये ले लिया बुक्स, ऑल बुक्स आर क्या है बेटा, ये हो गया पेन। उसके बाद some pens are pencil, some pens are pencil ये बन गया, सम पेन्स आर पेंसिल ये बन गया, सम पेन्स आर पेंसिल ये बन गया। ऑल पेंसिल्स आर स्कूल, जितनी भी पेंसिल है वो स्कूल है, तो ये हमने स्कूल ले लिया। आइए इसको फटाफट सोल्व करते हैं। आपको देखना कि क्या पेन और बुक में कुछ कॉमन है, पेन और बुक में कुछ कॉमन है, बुक का एरिया सारा का सारा बुक जो है पेन के अंदर है, कॉमन है, बिल्कुल सही है। क्या सारा का सारा स्कूल बुक के अंदर है? क्या सारा का सारा स्कूल, स्कूल अलग है बुक अलग है, बिल्कुल भी अंदर नहीं है। सम पेंसिल्स आर पेन, क्या पेंसिल और पेन में कुछ कॉमन है? पेंसिल और पेन में कॉमन है बेटा, ये रहा। पेंसिल और पेन में कॉमन है बेटा, ये रहा, ये पेंसिल और पेन में कॉमन है। अगर पेंसिल और पेन में कॉमन है तो हमारा आंसर ये बनेगा, तो सम पेंसिल्स आर पेन ये सही है, क्योंकि उल्टा फॉलो होता है बेटा, सम पेन्स आर पेंसिल का उल्टा सम पेंसिल्स आर पेन उल्टा हमेशा है, तो केवल पहला और दूसरा सही है, पहला और तीसरा सही है, ऑप्शन नंबर ई। मुझे बताओ कितनों का समझ में आ गया भाई, जाके आ गया ऑप्शन नंबर ई।
मुझे खुशी है कि हमारे मैक्सिमम बच्चे इसको आंसर दे रहे हैं। समझ आ रहा बेटा कैसे करना है? समझ आ गया बेटा कैसे करना है? किसी भी बच्चे को दिक्कत परेशानी हो तो मुझे बताइएगा। मजा आ रहा नहीं आ रहा बेटा सवालों को सॉल्व करते समय? धड़ाके से सॉल्व हो रहे हैं बेटा। अगला, अगला है some fruits are trees, some fruits are trees, some flower are trees, ये फ्रूट्स है। सम फ्लावर आर ट्रीज, तो ये हो गया some flower are trees. All birds are flower, all birds are flower, तो बर्ड इसके अंदर जाएगा, all birds are flower, bird इसके अंदर बैठेगा जाके। All birds are flower, bird जाके इसके अंदर बैठ जाएगा। उसके बाद है ऑल ट्रीज आर बर्ड, क्या ट्रीज का पूरा सर्कल बर्ड के अंदर है? ट्रीज का पूरा सर्कल बर्ड के अंदर बिल्कुल नहीं है। सम फ्लावर आर ट्री, क्या फ्लावर और ट्री में कुछ कॉमन है? ये रहा बेटा फ्लावर और ट्री में कॉमन, ये फ्लावर और ट्री में कॉमन है, ये बनेगा। सम बर्ड्स आर फ्लावर, क्या बर्ड्स और फ्लावर में कॉमन है? बर्ड्स का पूरा सर्कल फ्लावर के साथ कॉमन है, तो ये सही हो गया। दूसरा और तीसरा सही है, ऑप्शन नंबर डी दिल्ली। अच्छा टाइम लग रहा है बेटा, बताओ ईमानदारी से करने में, ईमानदारी से बताओ, कोई टाइम लग रहा है करने में? खटाखट सॉल्व हो रहे हैं। दो ही बातें आज मैंने दो ही स्टेटमेंट बताए हैं, दो ही। तो बेटा आज पहली क्लास है, नया बैच है REASONING का, तो हो सकता है बेटा ना समझ में आए, दोबारा इस वीडियो को देखना, 110% गारंटी कि एक एक बच्चे को समझा के भेजूंगा। आज केवल दो तरीके के कंक्लूजन को सॉल्व करना, आज हमने डायग्राम बनाना सीखा है और दो प्रकार के कंक्लूजन को सॉल्व करना सीखा है, आज हमने इतना ही किया है, कोई समस्या नहीं बेटा, अभी और भी करेंगे, डरना काहे की है बेटे, जल्दी जल्दी बताओ बेटा, जल्दी जल्दी बताओ। सम ग्लासेस आर स्पून, तो मैंने लिया some glasses, some glasses are spoon. Some spoon are plates, some spoon are plates, some spoon are plates, some plates are bowl, some plates are bowl. भाई अंदर नहीं लेके जाना ना, कम काटना है। सम प्लेट्स आर बाउल। आपसे पूछा है सम बाउल्स आर ग्लास, क्या बाउल और ग्लास में कुछ कॉमन है? बाउल अलग है, ग्लास अलग है, कुछ भी कॉमन नहीं है। सम प्लेट्स आर ग्लास, क्या प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन है? प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन है, प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन है, तो प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन है। सम प्लेट्स आर ग्लास ना बेटा, प्लेट्स और ना कॉमन नहीं है बेटा, कहां है प्लेट्स और ग्लास अलग है, प्लेट अलग है। ये रहा ग्लास, ये रहा प्लेट, ये तो स्पून और प्लेट में कॉमन है, ग्लास और प्लेट में कुछ कॉमन नहीं है, तो ये भी गलत हो गया। सम स्पून और बाउल, स्पून और बाउल में कुछ कॉमन है, ये स्पून रहा, ये बाउल रहा, अलग अलग है, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो none follow option number E.
None follow option number E. कितनों को समझ में आ गया बेटा? तो हमने क्या डायग्राम बनाया? सम ग्लास आर स्पून, ये रहा। अरे यार सम ग्लास आर स्पून मैं फिर गड़बड़ कर देता हूं, कहां ध्यान था मेरा। सम ग्लास आर स्पून का तो डायग्राम ये बनेगा, some glass are spoon, some glass are spoon, some spoon are plates, some plates are bowl. ठीक है, अब ठीक है, thank you बेटा बताने के लिए। ओके रिपोर्ट, चले आगे। ऑल ले लिया मैंने, पता नहीं मैंने इसे ऑल रीड कर दिया क्या कर दिया, लेकिन हमारा आंसर सही है। अभी भी वही आएगा बेटा, अभी भी आएगा। बाउल और ग्लास में कुछ कॉमन है, बाउल और ग्लास में कुछ कॉमन नहीं है। प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन है, प्लेट और ग्लास में कुछ कॉमन नहीं है। बाउल और स्पून में कुछ कॉमन है, स्पून और बाउल में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो हमने उसे अलग कर दिया, तो वो हमारा हो गया गलत। अगले सवाल पर चलते हैं बेटा। अगला सवाल एक और बता दो, फिर खत्म करेंगे और कल उसकी तैयारी करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर की। अब मैं डायग्राम नहीं बना रहा, डायग्राम आप ही बनाओ। क्लास की पीडीएफ, क्लास की पीएनजी सब आपको मिल जाएगी। क्लास की पीडीएफ, पीएनजी सब आपको मिल जाएगी। सर ये क्वेश्चन 150 से करना, 150 से सारे ही हो जाएंगे बेटा। यही सेम क्वेश्चन मैंने 150 से करा रखे हैं पिछले बैच में, पिछले बैच में यही क्वेश्चन मैंने 150 से करा रखे हैं। इतनी अतिशयोक्ति वाली बात क्या है इसमें? मैं नहीं बताऊंगा बेटा, आप ही बताएंगे इसका। Thank you बेटा, गॉड ब्लेस you आप सभी का। आओ बच्चे, सम पेपर आर पेंसिल, इन्होंने कहा सम पेपर आर पेंसिल, तो ये पी ए पेपर और ये PE pencil. Some paper are pencil, ये पी ए पेपर है और ये पीई क्या है, pencil. Some paper are pencil, some pencils are book, some pencils are book, some books are copies, some books are copies. आपसे पूछा कि क्या पेपर और बुक में कॉमन है? पेपर में और बुक में कॉमन नहीं, अलग अलग सर्कल है तो गलत। क्या पेंसिल और कॉपी में कॉमन है? पेंसिल में और कॉपी में कॉमन नहीं, अलग अलग सर्कल है तो गलत। क्या पेपर और कॉपी में कॉमन है? पेपर ये रहा, कॉपी में अलग अलग सर्कल है तो गलत, ये रहा बेटा। चलिए बेटा, ये आखिरी सवाल था आज की क्लास में। मैं आपको बता दूं, मैंने चारों प्रकार के वेन डायग्राम बना के दिखाए। फिर मैंने आपको यह बताया कि ओवरलैपिंग रूल की कौन सा ज्यादा एरिया कवर कर रहा है, कौन सा कम एरिया। उसके बाद मैंने ऑल और सम के कंक्लूजन को कैसे फॉलो करना है वो बताया। सारे ऑल और सम वाले कराए हैं। कल की क्लास में नन और सम नोट वाला भी करा दूंगा। तो एक एक क्लास महत्वपूर्ण है बेटा, क्लास से जुड़िएगा। क्लास से अगर जुड़ेंगे पहली क्लास से तभी आपको समझ आएगा, नहीं तो नहीं समझ आएगा। मेरे बच्चे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। मेरा एक TELEGRAM पे चैनल है, सभी ने ज्वाइन कर रखा बेटा?
मेरा एक TELEGRAM पे चैनल है, उसका नाम है ARUN SIR REASONING। मेरा एक TELEGRAM पे चैनल है, उसका नाम है ARUN SIR REASONING। वो सारे के सारे ज्वाइन कर लीजिएगा ARUN SIR REASONING चैनल को। 3,10,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, यही ओरिजिनल है। या आपको एमटीएस की अभी जो वो आई थी एमटीएस की, तो आंसर की आई थी, आंसर की के साथ पेपर, सारे पेपर अपलोड मिलेंगे। वैसे आपके बैच में भी अपलोड करा दूंगा बेटा मैं। और एमटीएस के सवाल सॉल्व करके देखना, ऑल और सम वाले ना हो तो मुझे बता, जिस भी एमटीएस के, CGL के, CHSL के, सीपीओ के मैंने सारे अपलोड करा रखे हैं। और यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे मैंने क्लास प्रोवाइड की है, तो वहां भी सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन दबाएंगे तो आप सभी को नोटिफिकेशन आएगा। REASONING BY ARUN KUMAR, TELEGRAM download करके चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद हमारा बेटा क्लास में सिर्फ पढ़ाई होगी, जो मोटिवेशनल वगैरह वो देखना है वो इंस्टाग्राम पे देखना, वो भी ARUN SIR REASONING के नाम से है। और अगर आपने बैच परचेज कर लिया है और आपका बैच चालू नहीं हुआ तो आप मुझे WhatsApp के माध्यम से सूचना दे सकते हैं कि सर हमने बैच परचेज किया है और बैच हमारा चालू नहीं हुआ है, कोई इश्यू आ रहा है तो मुझे बता दीजिएगा बेटा, मैं अपने सब्जेक्ट की मैं गारंटी लेता हूं, बाकी की नहीं। आ गया बेटा समझ में आ गया? आ गया सभी को समझ में? तो सिलोजिज्म सभी को पकड़ में आ गया। 150 की बजाय वेन डायग्राम से कैसे करेंगे? आप कभी फुर्सत में होंगे तो मैं 150 से भी करा दूंगा। चलिए बेटा, बहुत बहुत आभार हमारे यूट्यूबर वाले बच्चों का भी जो जुड़े हैं और कैरेविल पे भी चल रही है, बहुत बहुत आभार, शुक्रिया। मिलते हैं, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।